कि नमस्कार मैं हूँ प्रकर प्रकाश मिश्रा हमारे महमान हैं समाजवादी पार्टी से समाजवादी पार्टी अधिव्यक्ता सभा के राश्ट्री अध्यक्ष गौरव भाटिया उनसे जानने की कोशिश करें रहें हैं इन 80 सीटे आती है उत्तर पदेश से इन 80 सीटों पर घमासान हैं और खास दॉर पर दिक्कत यह है समाजवादी पार्टी को की वह अभी तक अपने टिकट बदल रही है पहले उन्होंने सबसे पहले गोशित किये और अब वो बदलने प प्रकर जी मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि चाहे 2012 के एसेमली के एलेक्शन हो चाहे वो 2014 के लोकसभा के एलेक्शन हो समाजवादी पार्टी ने अपने प्रत्याशी सबसे पहले गोशित किये और ये जो अभी बदले जा रहे हैं टिकेट ये क्यों बदले जा रहे हैं इस हैं उनका ये मानना है कि उनसे बहतर कोई और कैंडिट लड़ पाएगा और भी परिस्तितियां आती हैं उन सब का आंकलन करने के बाद जो हमारी राश्ट्रे नेत्रुत है वो फैसला लेती है कि कौन सा कैंडिडेट ऐसा कैंडिडेट होगा पार्टी का जो सबसे बहतर कि मैंने कम से कम डिर्ड हजार चाय पी हैं डिर्ड सो सभा की है लाल टोपी लगा के साइकल चलाता रहा अब वहीं के लोग मेरा साथ नहीं दे रहे हैं खास करके समाजवादी पार्टी के कार करता तो ऐसे लोग आपको नुकसान भी तो पहुँचाएंगे आप कैसे जीते देखिए पूरे सम्मान के साथ कहना चाहूंगा कुछ दिक्कते जरूर आती हैं किसी विक्ती ने अगर मेहनत करी है तो उसकी कुछ उमीदे भी होती है जब टिकेट कटा है तो कश जरूर होता है लेकिन समाजवादी पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जहां सिर्फ सत्ता के लिए और चुनाव लड़ने के लिए कारेकरता पार्टी से नहीं जोड़ता यह वो पार्टी है जहां मैं कितने अंगिनत कारेकरताओं को जानता है कि सालों सालों पार्टी की सेवा कर रहे हैं समाजवाद की सोच को आगे बढ़ा रहे हैं लेकिन पार्टी का टिकेट नही अब की साइकल चला के क्या वो नेता जी को प्रधान मंत्री बना पाएंगे या इसमें पंक्चर कर देगी बीजेपी ये वो साइकल है जिसको 2012 में भी सब ने पंक्चर करने की कोशिश करी लेकिन पंचर हुई नहीं सब लोग दर किनार हो गए ये वो ही साइकल है जो जब रत्यात्रा निकली श्री अखलेश जादव जी की उत्तर प्रदेश में तो कोई इसको ज़्यादा गंभीरता से नहीं ले रहा था लेकिन वो ही पत्रकार और वो ही मीडिया इस रत यात्रा का सही मकसद समझ पाए उसकी ताकत को समझ पाए और जगा जगा उनके रत के पीछे चलने लगे साइकल की भी शुरुआत हुई है दिशा तो आप अपनी तरफ से देख रहे हैं चाहे दिल्ली से लखनव आए चाहे लखनव से दिल्ली आए यह जो पूरा शेत्र है इसको हमें समाजवाद का बना देना है और इसलिए मैं कहता हूँ कि जब यहां से साइकल यात्रा शुरु में तो एक भारी संख्या में भीड़ वहां थी और एक नई जोश नई उर्जा और हमारे जो राश्ट्रिय ध्यक्ष मानी मुलायम सिंग्यादव हैं उन्होंने आशिरवाद दिया युवाओं को कि आपने हमेशा भारी भूमिका अदा करी है और इस चुनाव में भी आप स जी को बनाएंगे प्रधान मंतरी 272 कैसे है पहली बात जब आप कहते हैं कि समाजवादी पार्टी केवल उत्तर प्रदेश में समठ जाती है तो ऐसी बात सच नहीं है ऐसा मैं इसके लिए कहता हूँ कि समाजवादी पार्टी की लोगसभा की जो है सीट रही है उत्रकंड म में भी उसके अलावा हमारी मद्य प्रदेश में 8 MLA रहे हैं हमारे महराश्ट्र में भी MLA है राजस्थान में भी MLA थे हमारे और कई ऐसे प्रदेश हैं जहां पे समाजवाद की सोच और समाजवादी पार्टी को लोग अपना समझते हैं और चाहते हैं कि वो आगे बढ़ हैं यहां पर समाजवादी पार्टी का पर्चम होना यहां असी सीटों में से हम एक टाइम पर 49 सीटे जीट चुके हैं यह अपने आप में कहता है कि यह प्रदेश की पार्टी नहीं है यह कुछ राश्ट्री पार्टियों से ज्यादा बड़ी पार्टी है लेकिन फिर भी ह और प्रदेशों में भी फैले उत्तर प्रदेश अपने आप में इतना बड़ा एक प्रदेश है कि असी जहां पर सीटे हों उसको यह नहीं कहा जा सकता कि अगर हमारी पार्टी का कोई भी व्यक्ति हो तो वो केवल एक प्रदेश में सिम्टा हुआ है यह प्रदेश बहुत श्राइमें यह कैसे थाबित हो पाएगा कि और उसी मोर्चे में सीदे तौर पर शरद यादाव आ जाते हैं मुलैम सिंग यादाव आ जाते हैं देवी गोडा आ जाते हैं प्रकाश करात आ जाते हैं इतने बड़े दिगज जिसमें कौन होगा प्रदान मंतरी का आज की जो स्तिती है देश में वो सारे जितने युवां हों चाहे वो और बर के लोग हों वो देख चुके हैं कि कॉंग्रिस ने अपने दस साल के शासन में भ्रष्टा चार के अलावा इस देश को कुछ दिया नहीं जहां तक भाजपा की बात है तो जब तक भारत के समविध में पंथ निर्पेक्ष्टा की बात है तब तक मेरे ख्याल से जो इस देश का अलव संख्यक समुदा है वो भाजपा को कभी स्विकार नहीं करेंगा और इसकी वज़ा भी है अभी आगे मैं उस पे जो है कुछ बाते कहूंगा आज की डेट में सब चाहते हैं कि एक नया मो हो और यहीं पे एक और ताकत जो उभर की निकलेगी वो है यह संयुख्त मोर्चा जो है यह चुनाव के परिणाम आने के बाद और बड़ा रूप लेगा और सशक्त रूप लेगा और यही संयुख्त मोर्चा अगली सरकार बनाएगा आप खुद सम्मिधान को समझते हैं, आप सुप्रिम कोट के लोयर हैं, आप खुद अपनी सरकार यानि उत्तर पुदेश की सरकार को सुप्रिम कोट में डिफेंट भी करते हैं, धर्म निर्पेक्ष था कि अगर परिभाशा आप देखें, तो बीजेपी कहां से अन्फिट है उसमें, बीजेपी अगर धर्म निर्पेक्ष नहीं है, तो वो इस देश में विपक्ष की पार्टी कैसे बनी हैं? यह नहीं कहता कि सुप्रीम कोट जो भी तै करेगा, वो सब के लिए मानने होगा, जब उनका ही एक स्पीकर है, सुब्रमनियम स्वामी जी, वो कहते हैं कि हिंदू जो है, भारत को हिंदू राष्ट घोशित कर दीना चाहिए, उनके खिलाफ क्या कारवाई होती है? यह किसी धर्म की बात नहीं है, यह बात है भारत की अखंडता की, पच्चिस करोड लोग जो यहां भारत में हैं, वो भी इसको अपनी अस्थल मानते हैं, अपनी कर्म भूमी मानते हैं, अगर हम उन पच्चिस करोड लोगों को हटा के चाहेंगे कि यहां पे भारत का ग्रोथ हो, त हम एक समर्द और एक ऐसा राष्ट दें जहां सब को बराबर कहा को वो तो कह रहे हमाई पास मुक्तार अब्बास नकवी है वो कहरे हमारे पास शेहनवाज है आप कैसे कह सकते हैं कि वो धर्म नेता हो या कोई और नेता हो वो सब है पार्टी में बहुत अच्छी बात है लेक पाता है उनका cabinet जब बनता है तो उसमें कोई मंत्री जो है वो माइनोरिटी से नहीं होता है उत्तर प्रदेश में यही भाजपा 403 सीटों में एक प्रत्याशी जो है माइनोरिटी कम्यूनिटी का देती है और ज्यादा दूर क्यों जाए अभी पांच प्रदेशों की क्यों नहीं माइनोरिटी को उन्होंने टिकेट दिया यह बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब प्रदान मंत्री के जो उमीदवार है उनको देना होगा बीजेपी कहती है सीधे तोर पर कि हम तो वो पार्टी हैं जिसने इस देश को राश्पती ही हमने अब संख्यक दिय वो कहते हैं कि जब हमारा टाइम था हमने आपको एपी जी अब्दुलकलाम दिये हैं आप व्यक्ति की बात कर रहे हैं और मैं विचारधारा की बात कर रहा हूँ फरक सिर्फ इतना है वो तो किया रहे हैं कि हमें सब को साथ लेकर चलना है जो पच्चिस करोड के माइनॉरि की बात करें तो किसी व्यक्ति की बात ना करें आप अपनी स्कीम ऐसी हो कि जिसमें सब संख्यक शामिल हो जब आप भागेदारी की बात करें तो आप सब की सोच उसमें रखें तब जो है वो महसूस करेगा कि हां कोई पार्टी उनकी बात कर रही है उधारन के तोर पे मैं आपको समाजवादी पार्टी की उधारान देना चाहूंगा। सच्चार कमीटी की रुपोर्ट जो है वो बहुत साल पहले हा गई थी। वो आज तक लागू नहीं होई। अगर कोई प्रदेश है जिसने उसकी रेकमेंडेशन को समझा और लागू किया तो वो हमारे मुख्य मंतरी अखले शादव जी ने किया। उत्तर प्रदेश सरकार ने ये निर्ने लिया कि जितनी भी सरकारी योजनाएं होंगी उसमें बीस परसेंट जो है भागिदारी अल्व संक्यों की रहेगी। लेकिन भारती जंता पार्टी सीधे तोर पर कह रहे हैं कि गुजरास से जरेंद मोदी जी कह रहे थे कि गुजरात में दस साल में कोई दंगा नहीं हुआ। उन्होंने इतना समय भी नहीं निकाला कि वो जो हूम मिनिस्टर की रिपोर्ट थी पार्लिमेंट के फ्लोर में दी गई थी। उसमें ही बताया हुआ था कि 2012 में वहाँ 56 कम्यूनल केते हैं तो मेरी सिर्व इतनी है गुजारिश है कि सचाई को सामने आना बहुत जरूरी है। आप ये कह दें एक सारजनिक मंज से कोई दंगा नहीं हुआ कोई कम्यूनल घटना नहीं हुई और दिखाई दे रहा है वहाँ पार्लिमेंट के फ्लोर पे ये बात हमारे होम मिन मिस्टर कहते हैं कि इतने दंगे हुए वो रिपोर्ट हमारे सामने है इस बात पे उन्हें जवाब देना चाहिए सपाई देना चाहिए सच सामने आना चाहिए ऐसे ही आपकी जो आप बात कह रहे हैं कि मुस्लिम वहाँ पे जो मुस्लिम समुदाय है आपने कहा बहुत ही खुशाली में है तो मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि चलते हैं वहाँ देखते हैं कितनी खुशाली में है अबी वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का आप कहीं मत जाईएगा ब्रेक के बाद लोटेंगे तो जानने की कोशिश करेंगे कि समाजवादी पार्टी के दामन पर मुझे फड़नागर दंगों के दाग हैं और बीजेपी बार बार कह रही है कि धाई सो से जादा दंगे अ उत्तर पदेश में और उन्हीं के उपर बात करके बीजेपी कह रही है कि मुसल्मानों की हवादत सिर्फ कर सकती है तो बीजेपी सपा नहीं जानेंगे गौरब हट्या से इस ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमाई संग गौरब हट्या मौजूद हैं उससे जानने की कोशिश करेंगे कि वो कह रहे हैं गुजरात के दंगो को माफ नहीं किया जा सकता बीजेपी कह रही है मुझे फरनागर में क्या हुआ मुझे फरनागर में दंगे क्यों हुए सरकार आपकी प्रशासन आपका शासन के साथ साथ क्यों नहीं law and order की situation वह सही होती है मुजफर नगर दंगे जो हैं वो हुए नहीं थे वो कराई गए थे आपका इंटेलिजेंस क्या कर रहा था मैं अभी आपका प्रश्न का जवाब दूगा अगर आप थोड़ा सा समय दे गोधरा के जो कांड हुआ और मुजफर नगर के कांड में एक सिमिलारिटी थी और वो स ने एक फेक वीडियो अफगानिस्तान का अपलोड कर दिया और सर्कुलेट करना स्टाट कर दिया क्या एक राश्ट्रे पार्टी को ये शोभा देता है उनसे तो उमीद की जाती है ठीक है आप विपक्ष में हैं लेकिन आप सोहार्द बनाए रखेंगे आप सरकार से काइदा लगता है होगा होगा नहीं लेकिन लगता है जो एमेले जिनोंने ये कारे किया जिनके खिलाफ प्रदेश सरकार ने कड़ी कारवाई करी नाश्नल सेक्योरिटी आर्ट इनवोग किया अरेस्ट किया उनको जो है मंच से जब नरेंद मोदी जी वहां जा रहे थे और कि लुट इसके बाद जो लोग दंगे करवाते हों उनको हीरो बना दे शायद उनका दर्द जो वहां पीडत हैं शायद जो परिवार हैं जिनके परिवार जनों की मृत्यों वहां हुई उनका दर्द ये लोग नहीं समझ पाएंगे क्योंकि इनके लिए विफल तर किसकी है सरकार आपकी है कौन विफल है सरकार आपकी है प्रशासन है पुलिस आपकी है क्यों नहीं वहाँ पर पुलिस को कारवाई करने दिए लिए है इस बात से मैं कतई मना नहीं करूगा हमारे मुख्यमंत्री जी ने भी जिम्मेदारी ली और अफसोस जताया लेकिन सरकार ने आज तक किसी भी दंगे में इतना बड़ा पाकेज नहीं दिया गया होगा रिलीफ का जितना हमारे मुख्यमंत्री जी ने दिया जो मांग आई वो मांग पूरी की गई, आरमी बुलाने में कोई देरी नहीं की गई, हमने ये चिंता नहीं करी कि आरमी आईगी तो लोग क्या कहेंगे, कि प्रदेश सरकार किया कर रही है हमने वो किया जो हमें लेकिन दंगे ऐसा रूप ले रहे थे क्योंकि उसमें ये लीडर खुट शामिल थे कि उसको उस वक्त कंट्रोल करने के लिए आर्मी की ही जरूरत थी और आर्मी वहां तुरंत आई और दंगो को रोका गिया आज सरकार चाहती है कि जिस भी तरह से हम उनका दर्द बांट सके और जो सुविधा उनकों चाहिए उनमें यकीन नहीं पैदा कर पा रही है आपकी सरकार वो अप सरकार ने क्योंकि विश्वास जीता लोगों का एक समय पे सेप्टेंबर के आसपास एक्यावन हजार लोग शर्नार्थी थे और तीन महीने के कम समय में वह संख्या जो है तीन हजार पे आ गई 48,000 शर्नार्थी वापस चले गए यह कैसे हुआ हमें इसकी वावाही नहीं चाहिए क्योंकि यह हमारा कर्तव है हमें यह करना था लेकिन अगर कोई यह कहे कि सरकार चुप बैठी थी और कुछ नहीं करी थी तो यह भी गलत है इसका मैं खंडन करता हूँ 48,000 लोग वापस अगर गए तो उनका विश्वास सरकार नहीं जीता श्री अखिलेश यादव जी ने खुद जाके वहाँ पे पीड़तों की बात सुनी लेकिन अब भी वहाँ की जनता यह कह रही है कि हमें सिर्फ बोट बेंग की तरह यूज किया जा रहा है अब भी वहाँ की जनता कह रही कि हमायापस सुमिधाएं नहीं है और अगर आप जो कह रहे हैं वो सच है तो बीजेपी कह रही है कि कितने उन लोगों के खिलाफ मुकदमे लिखे गए जिनके नाम थे पुलिस में आप बीजेपी की तो बात कर रहे हैं सपा के लोगों के खिलाफ मुकदमे क्यों ने लिखे गए की जानकारी के लिए मैं ये बता दूं कि ये पहली बार ऐसा हुआ कि कैम्प में पुलिस ने जाके और इन कैम्पों में फायर लिखी जहां तक अरेस्ट की बात है हमने धर्म के परिपेक्ष में कोई भेदभाव नहीं किया एक मुझरिम जो होता है वो मुझरिम होता उसका को आया उत्तर प्रदेश ने जिसमें की वरिष्ट सारे अधिकारियों को रखा और यह हमने देखा कि जो उस शेत्र का अधिकारी हो या किसी जात का हो जो दो वर्ग के बीच में जगड़ा हुआ वो अधिकारी इस SIC में ना हो और चारशीट फाइल हुए इतनी जल्दी जो क कभी नहीं हुआ ठीक ये आप कह रहे हैं आप एक चीज और भी समझ रहे हैं कितना जादा ये दर्द भी देता है या इससे फायदा भी होता है जब विरासत की राजनीती मिलती है विरासत में सबसे ज़्यादा युवा मुखमंतरी उत्तर पदेश को आप लोगों ने दे होगा कि law and order वो संभाल नहीं पा रहे हैं वो सिर्फ law and order की बात नहीं जब आपको विरासत में कुछ मिलता है तो लोग ये कहते हैं कि बहुत बड़ा platform था और वो मिल गया शायद अखिलेश यादव जी को जो मिला विरासत में मानिय मुलायम सिंग जी की जो गुडविल थी जो उनका आदर किया जाता था वो भी उने विरासत में मिला और एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी उने मिली कम उम्र में 2012 के परिणाम जो आये और सबा की एक भुमत की सरकार आई उसमें बहुत बड़ा योगदान श्री अखिलेश यादव जी का उनकी करमत्ता उनकी मेहनत उनका स्वभाव शायद जनता ने पसंद किया और हमें इतनी सीटे दी मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि मुख्यमंत्री से जनता सीधे जाके मिल सकती थी आपको उत्तर प्रदेश का पता है आप उत्तर प्रदेश से ही वहां के दरवाजे आम जनता के लिए बंद हो गए थे मंत्रियों के लिए भी बंत है तो आम जंता की हम क्या बात करें श्रीय अखिलेश यादव जी की ही ये सोच थी कि पहली बार इंडस्ट्रिल पॉलिसी आई पहली बार करप्शिन के खिलाफ किसी ने लड़ाई लड़ी तो इस सरकार ने लड़ी ठीक है आपका एक टैग लाइन थी कि उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाएंगे कहां से उत्तम प्रदेश वो बना आप लगभग लगभग मेरे ख्याल से अगर मैं गलत नहीं ड़ाई साल हो रहे हैं होने को आए सरकार को आपके हैं दो साल पूरे हो गए दो साल पूरे हो गए हैं अब जो स्थिती आ रही है उस स्थिती में सीधे तोर पर गुजरात के मुखमंतरी कहते हैं कि हम विकास देंगे विकास पे वो वादा कर रहे हैं आपके हां ऐसी कौन सी इंडिस्ट्रियल पॉलिसी है जो गुजरात को पीछे छोड़ देगी अभी लखनव में जो है उसका शिलन्यास किया गया लखनव में मेट्रो आ रही है यह बहुत बड़ा कदम है बहुत बड़ी उपलब दीर जहां तक बात होती है एक्सप्रेसवे की तो आगरा से लखनव तक जो है एक्सप्रेसवे को ले जाया जा रहा है जो उसके अलावा पावर प्लांस है उत्तरप्रदेश में पावर की कमी रही है और पिछली सरकार ने सुनिश्चित कर दिया कि यह कमी इतनी बढ़ जाए कि आम जंता तक पावर ना पहुँचे और कई हजार करोड का नुकसान हो रहा था जो वहां पे स्टेट की पावर कं हो गई जो दूरी थी एक गाउं में एक स्टूडेंट था और एक शहर में था वह दूरी को जो लापटॉप बांटे हमारे मुख्यमंत्री जी ने उस दूरी को उन्होंने खतम कर दिया और इसके परिणाम अब सामने आ रहे हैं एक जो गाउं में भी एक लड़का है वह इ कि आपकी योजना है और उसमें ये कहा जा रहा है सुन लिजे उसमें कहा जा रहा है गाउं के अंदर कि इसके अंदर modern software डेवलप नहीं हो सकते ना लग सकते हैं उस पे काम नहीं हो सकता बच्चों ने 55,000 में अपने बेज दिये हैं अब वो पैरें दुबारा भी बेज देंगे 35,000 का था computer का student रहा हूँ और मैं उसके configuration से वाकिफ हूँ जो computer डिये गए वो बहतरीन थे हर लिहाज से हर लिहाज से और जो भी अगर आप जैसे software की बात कर रहे हैं तो software उस पे load होते हैं और आप पूछिए गाउं में पूछिए या शेहर में पूछिए आपके भी कई जानने वाले से होंगे जिन्होंने उसी computer पे typing सीखी है उसी से job पाया है आपने बात रही कि भेस्टाचार के खिलाफ आपकी सरकार लड़ती है लेकिन पताया यह जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में भेस्टाचार है आपकी सरकार में भी है और यहां तक बात आती है कि नेता जी के ऊपर किसी व्यक्ती ने एक public interest litigation सुप्रीम कोर्ट में फाइल किया उस litigation में उसने कुछ ऐसे तथे रखे जिसका कोई आधार नहीं था सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ इतना कहा कि इसकी preliminary inquiry होनी चाहिए और मैं यह भी बता दूँ कि preliminary inquiry जो होती है वो FIR registration से पहले होती है preliminary inquiry हुई और उसमें कोई तथे सही नहीं पाए गए और वो CBI ने मुकदमा बंद कर दिया अब आज की स्थिति यह है कि जो विरोधी पार्टी है वो ये बात जरूर उठा सकती है लेकिन सच्चाई यह है कि उनका 50 साल का जो निचोड़ था वो सामने आ गया और इवन प्रत कि यह आपको इनाम दिया गया है CBI ने यह मुकदमा इसलिए वापस कर लिया क्योंकि आप 5 साल सरकार चलवाते रहे यूपीय की और बाहर से समर्थन देते रहे और ब्रस्टाचार को आप कह रहे हैं आप विरोधी हैं लेकिन ब्रस्टाचार की जो सरकार थी उसका आप समर समाजवादी पार्टी रही यूपीय की आप खुद जानते हैं कि FDI हो चाहे रेजरवेशन प्रमोशन हो और भी कई क्रिमनल अमेंडमेंटमेंट आयक्ट आया उसमें भी समाजवादी पार्टी ने जब यह देखा कि यह देश हित में नहीं है यह सही नहीं है या हमसे आम स पास ना कहीं रह जाएं जो सर्वे कह रहे हैं तीन पॉइंट यह है कि कुशल प्रशासर स्वच चवी और पूरे समाज को अपने साथ लेके चलने का हुनर जो अखिलेश अदव जी में है वो और कहीं नहीं मैं फिर कह रहा हूँ अभी अभी सर्वे आया है और उस सर्वे में कहा गया है कि 30% किसान बीजेपी को वोट देने जा रहे हैं गन्ना किसान परेशान है आपने भुकतान नहीं किया अभी तक किसानों का गन्ने का बकाया है बीजेपी को आप कहते हैं किसान वोट देने जा रहे हैं किसान भी भारत के ही नागरिक हैं किसान भी जब भ्रष्टचार की बात होती है तो वो इस सरकार भी किया जाता है जब क्रिशक बीमा धुरगटना योजना की बात होती है तो वो इसी सरकार ने शुरुआत करी है जब उनको मुफ्त का पानी मिलने की बात होती है तो वो इस सरकार ने लागू किया है जब बिजली की बात होती है तो वो इस सरकार ने लागू किया है किसानों का हित, किसानों का भविश्य उज्वल हो, यह समाजवादी पार्टी को छोड़ दीजए तो किस पार्टी ने देखा हैं। आप एक बार जाके किसानों से देखिए तो बात करके गौरोबार्टिया को लगता है कि आने वाले टाइम में समाजवादी पार्टी एहम भूमिका में नजर आएगी जब सोलवी लोकसभा के परिणाम आ रहे होंगे और उनको लगता है कि एक महती भूमिका समाजवादी पार्टी निभाएगी जब सोलवी लोकसभा का गठन होगा अब देखते हैं कि ये विश्वास कितने यकीन के संग उस टाइम सामने आएगा जब पिटारा खुल रहा होगा नतीजे सामने आ रहे होंगे लेकिन युवा इस देश का किसको लेकर आएगा सबसे ज़्यादा इसी पर सभी पार्टियों की निगाह है प्रकर प्रकाश मिश्रा को दीजे इजाज़त देश और दुनिया की बागे खबरों के लिए आप बने रहें साधना नियूस के साथ नमस्कार